प्रिकेट में टेक्नलोजी का स्माल कोई नई बात नहीं है जहां एक समय थर्ड अंपायर रन आउट और करीबी कैश का फैसला लाल और हरी बत्ती जला कर करते थे अब उसकी जगा स्चेडियम में लगी बिग स्क्रीन ने ले ली है अब इसी स्क्रीन पर थर्ड अंपायर का टीवी में आउट ये नोट आउट लेकर दिखाया जाता है थर्ड अंपायर से लेकर कैमरे का इस्तमाल हॉक आई, स्नीकोमेटर, होट स्पोर्ट, स्पाइडर कैम, स्पीड गन, स्टम माइक जैसे तमाम तक्निक अब भी खेल प्रेमियों को देखने को मिलती है अब क्रिके पॉल एक तरह की इंटेलजेंट पॉल होगी जिसमें इलक्ट्रोनिक चिप लगी होगी, सैंसर वाली एक खास चिप रियल टाइम में स्पीड, स्पिन, पावर जैसी जानकारी घटा करेगी, जिसे विशेह रूप से डिजाइन किये गए एप के माधियम से स्मार्ट वोश, मोबाइल टैबलेट ये कंप्यूटर लैप्टोप पर देखा जा सकेगा, गेन के बारे मैंने उख़ी बात ये है कि ये गेन स्पिन होने के बात की कती और उच्छाल का डेटा भी उप्लब कराएगी, अभी मوجود तक्वी गेन को छोड़ने के समय और पिच से टकराने से पहल गेन के समान ही है, इसका लुप भी एक जैसा ही है, उनका कहना है कि गेन के अंदर चिप होने के बावजूद भी इसके वचन में कोई बतलाब नहीं आया है, अब आपको इसके इस्तमाल के बारे में भी बता देते हैं, इसमें ऑपरेटर को एप पर एक बटन दबाने की इकटी हुई जानकारी को फिर लैप्टॉप या कंप्यूटर पर संख्याओ के रूट में दिखाया जाता है, मोबाइल की बात करें तो गेन से जानकारी इसी दे ब्लूटूट के जरी मोबाइल में बेजी जा सकती है, और रिजर्ट मोबाइल एप पर देखे जा सकते हैं, सूतरों का कहना है कि अब ये गेन केरिवें प्रिमेर लीग, बिग पैश लीग और आइपेल जैसी लीग में भी इस्तमाल की जाएगी, अब देखने वाली बात ये है कि ये टेकनीक क्रिकेट में कितनी कारगर्स साबित होती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, वीडियोज के लिए चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले,